फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे GNFC के शेयर में। फ्रेंड्स, स्टॉक में आपको गिरावट देखने को मिल रही है। गिरावट के क्या रीजन है और क्या कुछ आने वाले टाइम में इसमें हमें मूवमेंट देखने को मिलेगा, क्या इसके सपोर्ट रहेंगे, क्या इसके टारगेट रहेंगे, डिटेल से समझेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सबसे पहले तो गिरावट का रीजन समझते हैं। भाई, ये जो स्टॉक है ये एफ एंड ओ से बाहर हो गया है, जिस वजह से आज इसमें आपको गिरावट देखने को मिल रही है। देखो, रीजन यही हुआ है जिस वजह से गिरावट आपको देखने को मिल रही है। लेकिन लास्ट लास्ट में आपने देखा होगा, लास्ट अगर हम 15 मिनट कैंडल चार्ट ओपन करते हैं यहाँ पे, तो लास्ट लास्ट में स्टॉक में रिकवरी आपको देखने को मिली है। लास्ट में रिकवरी देखने को मिली है तो कल हो सकता है कि थोड़ा बहुत पॉजिटिव माहौल स्टॉक में देखने को मिल जाए। अब बात करते हैं कि आने वाले टाइम में कैसा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। इसके लिए हम लॉन्ग टर्म के व्यू के लिए हमेशा हम वीकली कैंडल चार्ट ओपन करते हैं, ताकि लॉन्ग टर्म का हम टारगेट सेट कर पाए। यहाँ पे देखो भाई, अगर आप इंट्राडे करते हो तो 15 मिनट कैंडल चार्ट ओपन करके रखिए। अगर आप भाई हफ्ते भर के लिए कर रहे हो तो वन डे और महीने, दो महीने, चार महीने इनके लिए कर रहे हो तो आप वीकली चार्ट ओपन कर सकते हो। अब समझते हैं कि कैसा मूवमेंट आपको स्टॉक में देखने को मिल सकता है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कैंडल काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल निभाती हैं किसी भी स्टॉक में। अगर आप कहीं पे भी देखोगे, देखो चार्ट के टॉप में देखो कौन सी कैंडल बनी थी वीकली चार्ट में। लेकिन इस बीच में कई बार पॉजिटिव माहौल भी आपको स्टॉक में देखने को मिला होगा, लेकिन अगर आप वीकली चार्ट ओपन करके देख रहे हो, प्रेडिक्शन कर रहे हो, तो भी लॉन्ग टर्म के व्यू से आप देखिए तो यहाँ पे आपको गिरावट देखने को मिली। यहाँ पे अगर आप देखोगे चार्ट के बॉटम में, ठीक है, अप साइड का मूवमेंट, और ये एक रेजिस्टेंस था, यहाँ से मार्केट ने फिर दिखाई। उसके बाद आप देखोगे कि डोजी बनी, डोजी बनी, नेक्स्ट कैंडल है ना, कंफर्मेशन मिल गई अपसाइड, फिर ये कैंडल देखो और फिर गिरावट। अब लॉन्ग टर्म के व्यू से चलें तो देखो लॉन्ग टर्म के व्यू से तो गिरावट आ सकती है, लेकिन अगर हम भाई कम टाइम का प्रिडिक्शन करते हैं तो भाई यहाँ से थोड़ी सी रिकवरी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, जो कि ये है 662 से, ठीक है, यहाँ से रिकवरी देखने को मिली। अगर कल गिरावट भी देखने को मिली ना तो ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करने वाली है। अगर मैं आपको दिखाऊं, देखो यहाँ पे आप देखो, है ना, उसके बाद आप यहाँ पे देखो, अगर वीकली चार्ट मैं ओपन करके दिखाती हूँ ना, और भी अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा कि भाई ये एक सपोर्ट है, ठीक है, यहाँ से सपोर्ट लेके मार्केट अपसाइड जा सकती है। अब ऊपर के लेवल में कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले वो हम समझते हैं। यहाँ पे भाई जो टारगेट रहेगा यहाँ से रिकवरी के बाद 730 का यहाँ पे टारगेट रहने वाला है। उसके बाद अगर ये इसका ब्रेकडाउन कर देती है 662 का, तो फिर ये स्टॉक आपको 595 तक जाता हुआ नजर आ सकता है। और ऊपर के लेवल भी मैंने आपको बता दिए हैं और गिरावट का रीजन भी आपको बता दिया है।
होप करती हूँ आपको कुछ ना कुछ हेल्प जरूर मिली होगी इस वीडियो से। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, इस वीडियो का motive only for education purpose है। इन्वेस्टमेंट से पहले अपनी खुद के एनालाइज जरूर करें।